हरियाणा के सोनीपत के गांव अगवानपुर में एक साथ तीन हत्याओं से सनसनी फैल गई। गांव में बाइक पर सवार होकर गोलियां चलाकर दहशत फैलाने घूम रहे दो बदमाशों ने एक घर में घुसकर फायरिंग कर दी। गोली लगने से विजयपाल नाम के व्यक्ति की मौत हो गई। वारदात के बाद भड़के गांव वालों ने दोनों बदमाशों को घेर लिया और ईंट, पत्थर और डंडों से पीट पीट कर उनकी भी हत्या कर दी। दोनों सगे भाई बताए जा रहे हैं। वारदात को लेकर पुलिस छानबीन में लगी हुई है। तीनों के शवों का पोस्टमार्टम कल मंगलवार को हुआ। अगवानपुर के रहने वाले अभिषेक और अश्विनी आपराधिक किस्म के युवक हैं। दोनों सोमवार को बाइक पर सवार थे और इनके सिर पर खून सवार था। पहले इन्होंने गांव में अपने चचेरे भाई सिमरन पर फायरिंग की। वो तो गोली लगने से बच गया, लेकिन इसके बाद ये सोमदत्त के घर में घुस गए। वहां पर इन्होंने कई गोलियां चलाईं। यहाँ चार लड़कियां कमरे में थीं और इन्होंने डर के मारे कमरे के दरवाजे बंद कर दिए। लड़कियों का चाचा विजयपाल यहाँ आया तो उसकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। गोलियों की आवाज से आस पड़ोस में सनसनी फैल गई। गांव वाले इकट्ठा हो गए और वारदात करके भाग रहे दोनों बदमाशों को घेर लिया। उन पर ईंट और लाठी डंडों से हमला कर दिया। एक बदमाश की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरे की इलाज के दौरान पीजीआई खानपुर में मौत हो गई। अगवानपुर में एक साथ तीन हत्याओं की सूचना से पुलिस में हड़कंप मच गया। DCP Gaurav, ACP Gorkha Pal Rana, SHO Ravi Kumar police team के साथ गांव पहुंचे। सीआईए और क्राइम यूनिट ने जानकारी जुटाई तो फॉरेंसिक टीम ने मौके से सबूत जुटाए। घटनास्थल से गोलियों के नौ खोल और पिस्तौल बड़े मिले हैं। अगवानपुर के रहने वाले अभिषेक और अश्विनी दोनों भाई हैं और इन पर लूट, हत्या के प्रयास समेत पांच विभिन्न धाराओं में से पहले से पांच केस दर्ज हैं। दोनों ने खुद का बॉक्सर के नाम से गैंग खड़ा किया था। तीन साल से दोनों आपराधिक वारदातों में शामिल रहे। इन्होंने करीब डेढ़ साल पहले अपने चचेरे भाई सिमरन की शादी में फायरिंग की थी। एक व्यक्ति को गोली भी लगी थी। इसी को लेकर सिमरन और उसमें रंजिश चली आ रही थी। सोमवार शाम को दोनों ने सिमरन पर भी गोली चलाई, लेकिन वो बच गया।